Hello friends, good Modicare morning. दोस्तों, मोदी केयर में आप सभी का स्वागत है। तो चलिए दोस्तों, आज मैं अपने इस वीडियो में आप लोग को मोदी केयर giloy के बारे में बताऊंगा, जिसको आप देख सकते हैं। ये है Modicare giloy tablet. जैसा कि आप जान रहे हैं कि giloy इस समय बहुत तेज़ी से प्रचलित हुआ है और आप जानते हैं कि इम्यूनिटी बढ़ाने के लिए सबसे बेहतरीन यह एक प्रकार का हर्बल प्रोडक्ट है। और जैसा कि हमारी मोदी केयर कंपनी ने कुछ ही दिन पहले इसको लॉन्च किया है, giloy tablet. दोस्तों, अगर giloy का मैं बता दूं कि अगर आप उपयोग करते हैं तो अगर आप इसका डेली उपयोग करें तो आपके शरीर में किसी प्रकार की समस्या नहीं होगी। चलिए मैं सबसे पहले giloy का नाम बता दूं। दोस्तों, giloy को गुरुची कहते हैं और इसको आयुर्वेद में अमृता का भी स्थान दिया गया है, क्योंकि यह अमृत के समान होता है, आपके शरीर के लिए अमृत का काम करता है, किसी प्रकार का रोग नहीं होने देता है, इसलिए जो है इसको अमृता कहा जाता है। और इसमें कई सारे ऐसे पोषक तत्व हैं इस टैबलेट में, जिसको आप जानकर खुद हैरान हो जाएंगे। हालांकि यह हमारे आसपास में भी पाया जाता है और बहुत सारे लोग इसके जो पत्तियां होती हैं, पत्तियों को उबाल करके या तने को उबाल करके इसका सेवन करते हैं। सबसे पहले मैं बता दूं आपको कि कौन कौन से पोषक तत्व पाए जाते हैं। इसको जानने से पहले मेरा चैनल अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ज़रूर दबा दीजिए ताकि मेरा कोई वीडियो बने तो आप तक सबसे पहले पहुँचे। तो चलिए दोस्तों, मैं बता दूँ कि इसमें कौन कौन सा पोषक तत्व पाया जाता है। तो पहले मैं बता दूँ, giloy में जो है गिलोइन नामक ग्लूकोसाइड और टीनोस्पोरिक पामेरिन पाया जाता है। इसके अलावा टीनोस्पोरिक एसिड भी पाया जाता है। इसके अलावा दोस्तों मैं बता दूं कि कई ऐसे पोषक तत्व हैं जैसे कि कॉपर भी इसमें पाया जाता है, आयरन पाया जाता है, फास्फोरस पाया जाता है, जिंक पाया जाता है, कैल्शियम पाया जाता है और मैग्नीज इसमें प्रचुर मात्रा में पाए जाते हैं। और इसका मैं चलिए आप लोग को गुण बता दूं कि इसमें अनेकों प्रकार के गुण पाए जाते हैं। जैसे कि अगर इसका आप उपयोग कर रहे हैं तो आपके बॉडी में किसी भी प्रकार का रोग नहीं होगा, जैसे कि फंगल इन्फेक्शन हुआ, वायरल इन्फेक्शन हुआ या बैक्टीरियल इन्फेक्शन हुआ, ये सब के लिए बेहतरीन है। एलर्जी अगर कहीं हो रही है तो उसके लिए भी बहुत बेहतरीन है। और दोस्तों मैं बता दूं आप लोग को कि giloy में एंटीऑक्सीडेंट प्रचुर मात्रा में पाया जाता है। हमारे शरीर में कहीं भी सूजन नहीं होने देता है, कहीं गांठ नहीं बनने देता है। एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण, एंटीऑक्सीडेंट गुण जो कि हमारे शरीर को स्वस्थ रखने के लिए हमारे शरीर में सेहत को सही रखने के लिए एंटीऑक्सीडेंट बहुत ज़रूरी होता है। एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टी पाई जाती है, जो कि सूजन रोधी गुण पाया जाता है, इसमें कहीं भी सूजन नहीं होने देता है। एंटी कैंसरस प्रॉपर्टी पाया जाता है। अगर आप गिलोय का टैबलेट, जो Modicare का giloy tablet है, इसका प्रयोग कर रहे हैं तो आपके शरीर में कैंसर भी नहीं हो सकता है। इसके अलावा मैं आप लोग को बता दूं कि इसमें एंटी एजिंग प्रॉपर्टी पाई जाती है। अगर आप इसका प्रयोग कर रहे हैं तो आपका उम्र जो जल्दी से ढलता है या जैसे लगता है कि जल्दी से जवान हो रहे हैं या बूढ़े हो रहे हैं, तो आप ऐसा नहीं होगा। अगर इसका प्रयोग कर रहे हैं तो आपका जो उम्र बढ़ रहा है उसको भी रोक देता है। इसके अलावा इसमें एंटीपायरोटिक प्रॉपर्टी भी पाई जाती है। अगर बुखार किसी भी प्रकार का हो, जैसे कि मलेरिया हो या तो डेंगू हो या किसी को टाइफाइड हो, स्वाइन फ्लू हो, या अभी जैसे कि एक बीमारी चल रही थी कोरोना का इन्फेक्शन, वायरल इन्फेक्शन, तो अगर आप इसका प्रयोग कर रहे हैं तो किसी भी प्रकार का संक्रमण आपकी बॉडी में नहीं हो सकता है। और इसको सबसे बड़ा Immunity booster कहा जाता है। ये हमारी बॉडी को बूस्ट करता है और प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ा देता है गिलोय। अगर इसका प्रयोग कर रहे हैं तो किसी प्रकार का ज्वर नहीं होगा। इतना ही नहीं दोस्तों, एंटी एलर्जिक प्रॉपर्टी होने की वजह से और एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टी होने की वजह से यह गले में खराश होता है या सर्दी खांसी जुकाम बुखार होता है, उसमें बहुत अच्छा काम करता है। एंटीपायरोटिक जो प्रॉपर्टी होता है बुखार के लिए बहुत अच्छा काम करता है और अस्थमा जैसी बीमारी में बहुत ही अच्छा काम करता है। कोई दमा का पेशेंट हो तो उसमें ज़्यादा सांस फूलती है, अगर ऐसी किसी को समस्या है, सांस फूल रही है चलने में या खांसते खांसते सांस फूलती है, तो उसमें यह टैबलेट का प्रयोग करें, Modicare tablet का प्रयोग करें। giloy tablet का बहुत ही अच्छा काम करता है, क्योंकि यह शरीर में अगर फेफड़े में सूजन हो, गले में सूजन हो, हड्डियों के सूजन को भी ख़त्म करता है। अगर किसी को गठिया की शिकायत हो तो उसमें बहुत अच्छा काम करता है। लीवर में सूजन हो जाती है तो उसको भी सही करता है, आंतों के सूजन को भी सही करता है। बहुत सारे पेशेंट होते हैं कि आंतों में सूजन हो जाता है, गांठ बन जाती है, तो उसमें भी बहुत ही अच्छा काम करता है। यहाँ तक कि लीवर के लिए बहुत अच्छा माना जाता है। किसी को अगर लीवर सोराइसिस है या तो पीलिया की शिकायत है या फैटी लीवर हो गया तो इसका हमेशा प्रयोग करें, ये जो समस्या बनती है ये ख़त्म हो जाएगी। इसके अलावा दोस्तों मैं बता दूं कि यह वात पित्त कफ तीनों पे बहुत ही अच्छा काम करता है। वात पित्त कफ तीन प्रकार के रोग होते हैं, ये तीनों पे बहुत ही अच्छा काम करता है और नियंत्रित भी करता है। अगर किसी को इसके अलावा एसिडिटी की समस्या बनती हो, अपच हो किसी को या मूत्र संबंधी, यूटीआई संबंधी बर्निंग होता है पेशाब में या बार बार पेशाब होती है, तो ऐसी समस्या में भी बहुत ही अच्छा काम करता है यह गिलोय का टैबलेट। अगर आप इसका प्रयोग कर रहे हैं तो आपको पेशाब संबंधी और पेट संबंधी किसी प्रकार की समस्या नहीं होगी। खाना नहीं पच रहा है तो उसमें भी अच्छा काम करेगा, पीलिया है तो उसमें भी अच्छा काम करेगा। इसके अलावा दोस्तों हमारे बॉडी से, हमारे स्किन से, हमारे ब्लड से अगर टॉक्सिन है उसमें तो वो निकाल करके बाहर फेंक देता है, पसीने के माध्यम से या पेशाब के माध्यम से हमारे शरीर से बाहर निकाल देता है। एंटीऑक्सीडेंट होने की वजह से हमारे जो चेहरे के फ्री रेडिकल्स होते हैं वो बिल्कुल हटा करके, जो झुर्रियाँ होती हैं हटा करके नए स्किन का निर्माण करता है और हमारा स्किन जो है बिल्कुल ग्लो करने लगता है। इतना ही नहीं दोस्तों, एंटी एलर्जिक होने की वजह से ये हमारे चेहरे पे दाग धब्बे को भी ख़त्म करता है, मुहासे, कील मुहासे को भी ख़त्म करता है। और सबसे अच्छी बात मैं आप लोग को बता दूं कि हाइपोग्लाइसेमिक एजेंट पाए जाने के कारण जो शुगर के पेशेंट होते हैं, टाइप 2 डायबिटिक पेशेंट होते हैं, उनके लिए बहुत ही अच्छा काम करता है, क्योंकि यह इंसुलिन को बढ़ाता है। जो हमारे पैनक्रियाज में, अग्नाशय में जो इंसुलिन बनता है वही हमारे जो है शुगर को कंट्रोल करता है। तो दोस्तों यह जो है इंसुलिन को बढ़ाता है और हमारे भोजन को डाइजेस्ट करता है, जिससे कि शुगर कंट्रोल रहता है, बहुत ज़्यादा फ्लक्चुएट नहीं करता है। और इसके अलावा मैं आप लोग को बता दूं कि जैसे किसी को डेंगू हो गया है तो डेंगू बुखार में या मलेरिया के बुखार हो उसमें भी बहुत अच्छा काम करता है। यह Immunity booster होता है, इसमें एंटीपायरोटिक प्रॉपर्टी पाई जाती है। और इसके अलावा किसी भी प्रकार का जो है बुखार हो, चाहे टाइफाइड हो, चाहे मलेरिया हो, चाहे डेंगू, स्वाइन फ्लू, किसी भी प्रकार का हो, उसमें बहुत ही अच्छा काम करता है और हमारे इम्यूनिटी को हमेशा बढ़ाता है, जिससे कि हमारे शरीर की प्रतिरोधक क्षमता बढ़ जाती है और किसी प्रकार की ऐसी समस्या नहीं होती है। और दोस्तों मैं बता दूं, किसी को पीलिया हुआ तो इसका सेवन लगातार करें तो पीलिया की शिकायत खत्म हो जाती है। और एनीमिया की अगर किसी को शिकायत तो किसी महिला में या पुरुष में, सबसे ज़्यादा महिलाओं में होती है, तो महिला अगर इस गिलोय का प्रयोग कर रही हैं, giloy tablet का प्रयोग कर रही हैं, तो एनीमिक महिला को जो है इसमें आयरन की मात्रा होने की वजह से ब्लड का भी निर्माण करता है और जो कमजोरी होती है उसको भी दूर करता है, क्योंकि इसमें जिंक भी पाया जाता है। और महिलाओं के लिए या पुरुषों के लिए त्वचा के लिए बहुत ही अच्छा काम करता है। किसी प्रकार का दाग धब्बा नहीं होने देता है चेहरे पे, ना ही किसी प्रकार के एलर्जी होता है। और मैं बता दूं, किसी को गठिया की शिकायत है, सूजन हो जाता है जोड़ों में, तो उसमें बहुत ही अच्छा यह काम करता है Modicare का giloy tablet. दोस्तों मैंने बता दिया, जितना भी जानकारी है उसके अनुसार मैंने सारा चीज़ बता दिया है। अगर इसका प्रयोग आप कर रहे हैं तो आपके लिए अमृत के समान माना जाता है और इसको आयुर्वेद में अमृता का दर्जा भी दिया गया है। किसी प्रकार का अगर रोग होता है हमारे शरीर में तो उसको ख़त्म कर देता है। दोस्तों अगर मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा, लाइक कमेंट करना न भूलिएगा। Good Modi care morning.